हेलो नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? उम्मीद करते हैं मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने इस परिवार में जिसका नाम है जीके जीएस भाई Amit Pandey. खासा आज के विषय की जब बात की जाए तो एक बड़ी महत्वपूर्ण सूचना है, खास उन विद्यार्थियों के लिए जो अभी-अभी दसवीं परीक्षा उत्तीर्ण किए हैं और खास करके जिनका स्वप्न है कि भारतीय डाक सेवा के अंतर्गत अपना करियर बनाना या फिर दसवीं परीक्षा के बाद एक सरकारी नौकरी में, खास करके सेंट्रल सरकार की नौकरी में अपना जीविका चलाना चाहते हैं या अपना जीवन यापन करना चाहते हैं या फिर आगे की पढ़ाई के लिए एक अपना स्वस्थ सपोर्ट सिस्टम डेवलप करना चाहते हैं, तो उनके लिए ये सबसे बेहतर जॉब हो जाती है जो खास करके भारतीय डाक विभाग में निकाली गई है। भारतीय डाक विभाग की जब बात की जाए तो उसके अंतर्गत बीपीएम अर्थात ब्रांच पोस्ट मास्टर, जिसको आपने गांव में देखा भी होगा, खास करके पोस्ट मास्टर के रूप में नाम देते हैं, और साथ ही साथ gds अर्थात gramin dak sevak अर्थात जिसको हम डाकिया के रूप में जानते हैं, जो हमारे गांव देहात में क्या करता है, चिट्ठी और मनी ऑर्डर वगैरह को वितरित करता है। तो बेसिक अगर देखा जाए तो पूरे ऑल इंडिया लेवल की ये वैकेंसी है और इसमें चौवालीस हजार दो सौ अट्ठाईस कुल पदों को अनाउंस किया गया है। महत्वपूर्ण बात क्या है कि वही दसवीं परीक्षा पास, और सबसे महत्वपूर्ण बात कि अठारह वर्ष अगर आपकी उम्र है और चालीस वर्ष तक की अवस्था है तो आप इसमें फॉर्म डाल सकते हैं। और इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण बात क्या है कि इसमें कोई परीक्षा नहीं होती है। ये आप कह सकते हो कि आप फॉर्म भरेंगे, आपका मेरिट बेस पे क्या होगा, नाम आएगा, चयन हो गया, बस यही इसका काम होता है। तो देख लेते हैं आखिर सारा डिटेल क्या है और कैसे कैसे हाँ, हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा कि gramin dak sevak की जब बात की जाए तो gramin dak sevak के अंतर्गत खास करके जब हम gds की बात करें तो gds भर्ती ये 2024 के हिसाब से notification आई है, जिसमें चौवालीस हजार दो सौ अट्ठाईस पदों पर ये कुल आपके आवेदन मांगे गए हैं। इनमें तीन अलग-अलग प्रकार के पद होते हैं। बेसिक जहां पे हम मुख्य रूप से अगर बात करें तो बीपीएम अर्थात जिसको हम ब्रांच पोस्ट मास्टर, और दूसरा gds या जिसको gramin dak sevak के रूप में नाम देते हैं। मिला जुला के अगर देखा जाए तो इसके लिए योग्यता क्या रखी गई है, तो योग्यता सबसे बड़ी बात हमने जैसा कि बताया कि दसवीं परीक्षा पास अर्थात हाई स्कूल की परीक्षा आप पास हों। और हाई स्कूल के सापेक्ष में अगर देखा जाए तो यहाँ पे ये भी कहा गया कि गणित और अंग्रेजी विषय एक आपका विषय होना चाहिए। सामान्यतः आप हाई स्कूल परीक्षा पास हो, लेकिन उसमें क्या हो, गणित या फिर अंग्रेजी विषय आपने क्या किया है, सप्लीमेंट्री के रूप में ले रखा है। इसके अलावा यहाँ पे ये थोड़ा सा और भी ध्यान देते हैं, क्योंकि आजकल आपने देखा होगा सारी चीज़ें ऑनलाइन हो जा रही हैं, डिजिटल होती जा रही हैं, तो इस दशा में थोड़ा बहुत आपको क्या हो, कंप्यूटर नॉलेज हो। यहाँ ध्यान रखिएगा, यहाँ कंप्यूटर नॉलेज की बात की गई है, कोई डिग्री या डिप्लोमा की बात नहीं करी गई है। तो आप अगर आप कहेंगे कि हमें कंप्यूटर चलाना आता है, भाई सीधी बात, कौन नहीं मोबाइल चलाना चाहता, क्योंकि इस पे I P P B की जो एक एप्लीकेशन होती है उसी को चलाना होता है। तो खास करके इंडिया कह सकते हो कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए। इसके अलावा साइकिलिंग, हालांकि अब हमें नहीं लगता कि कोई भी पोस्टमैन साइकिल से चलता है, क्योंकि आज बदलते परिवेश में लगभग सभी मोटरसाइकिल ले रखे हैं। लेकिन पुराने समय में थोड़ा सा ये, चूंकि आप भी जानते हैं कि पोस्टमैन का काम ही होता था, डाकिए का काम, कि गांव-गांव जा करके चिट्ठी वगैरह को व्यतीत करना, तो इस नाते साइकिल का ज्ञान इसमें पूछा गया है। हालांकि अब ये रिलेवेंट नहीं है। फिलहाल यहाँ पे अगर देखा जाए तो एडुकेट मीन्स ऑफ लिवलीहुड, मतलब आपको जीविका चलाने का पूरा पूरा एक साधन भी आपको पता होना चाहिए। एक चीज यहाँ पे आपको बताते चले, gramin dak sevak और जो आ, ये ब्रांच पोस्ट मास्टर नाम की वैकेंसी होती है, ये अपने आप में बड़ी महत्वपूर्ण वैकेंसी होती है, क्योंकि ये आपके फुल टाइम जॉब नहीं होती है। अब आप कहेंगे फुल टाइम जॉब मतलब क्या? फुल टाइम मतलब क्या है कि आपको सुबह 10 से लेकर के 5 तक इसमें नौकरी नहीं करनी है, ये घंटे आधारित आपकी नौकरी होती है, जहां पे न्यूनतम 4 घंटे आपसे लिए जाते हैं दिन के, खास करके जो दोपहर 11 बजे से लेकर के 3 बजे तक आपका काउंट किया जाता है। ये 4 घंटे की नौकरी होती है। तो ये 4 घंटे नौकरी करने के बाद आप अपना कोई दूसरा काम जीविका चलाने के लिए कर सकते हैं, इसमें कोई बाध्यता नहीं होती है। ये बड़ी महत्वपूर्ण है। तभी हमने कहा कि अगर आप आगे की तैयारी करना चाहते हैं ना, तो उस दृष्टिकोण से ये नौकरी बेहतर है। 4-5 घंटे नौकरी किया और बाकी अपना क्या किया, काम किया, ठीक है। तो इस दशा में ये आपको एक लिवलीहुड, मतलब आप कह सकते हो कि आपका जो जीविका चलाने का साधन है, उसके बारे में भी एक आप अतिरिक्त स्रोत यहाँ पे व्यवस्थित करते हुए चले। बेसिक अगर देखा जाए तो आयु सीमा क्या होगी, तो आयु सीमा यहाँ पे 18 से लेकर के 40 वर्ष, जैसा कि हमने पूर्व में बताया। और आयु सीमा के अतिरिक्त, चूंकि आप भी जानते हैं कि हमारे यहाँ पर रिजर्वेशन का प्रावधान है, आरक्षण प्रावधान है, तो इस दशा में अगर हम शेड्यूल कास्ट की बात करें, शेड्यूल ट्राइब्स की बात करें तो उनके लिए 5 साल, ओबीसी की जब बात करें तो उनके लिए 3 साल का छूट, ईडब्ल्यूएस की जब बात की जाए तो इनको तो कोई उम्र में छूट नहीं दी जाती है। खास करके पीडब्ल्यूडी अर्थात पर्सन विद डिसेबिलिटी की जब बात की जाए तो इनको 10 साल का छूट, पर्सन विद डिसेबिलिटी जो प्लस में ओबीसी है उनको 13 साल की छूट, और पर्सन विद डिसेबिलिटी आपके एस सी एस टी तो इनको 15 साल का छूट। तो मतलब अलग अलग कैटेगरी के यहाँ पे छूट दिए जाते हैं। अब आप समझिएगा कि 40 और 15 अगर आप जोड़ ले तो करीब करीब 55 साल का भी कोई व्यक्ति है तो इसमें आपका अप्लाई कर सकता है। ये इसकी खास बात है। मिला जुला के अगर देखा जाए तो इसके अंतर्गत सैलरी वगैरह का क्या मानक होता है, तो जैसा कि हमने बताया नो डाउट ये सेंट्रल सरकार की नौकरी है, लेकिन फिर भी पूरे दिन की नौकरी ना होती है, आपके 4 से 5 घंटे इसमें काउंट किए जाते हैं। और इस एक आधार पे जो यहाँ पे बीपीएम अर्थात जिसको हम ब्रांच पोस्ट मास्टर कहते हैं, उसके लिए जो एक मानक सैलरी रखी जाती है, तो जब आप नए नए ज्वाइन करते हैं अब तो इसमें 12,000 से 15,000 रुपये नई ज्वाइनिंग पे मिलता है, लेकिन अंतोगत्वा बढ़ करके ये क्या हो जाता है, 29,380 तक हो जाता है। मतलब आप समझिएगा कि अगर आप गाँव में रह रहे हैं, 30,000 रुपया महीना आपको 4 घंटे का मिल रहा है, तो क्या इससे बेहतर कोई नौकरी हो सकती है? आप अपने जीविका को भी सुनिश्चित कर सकते हैं, एक दूसरे ऑप्शन को भी तैयार रख सकते हैं, और साथ ही साथ अगर आप तेज हैं, तर्रार हैं, पढ़ने में मकबूल है, तो उस दशा में आप आगामी तैयारी के लिए विशेष तौर पे तैयारी कर सकते हैं, उसमें कोई बाधा आपके सामने नहीं आएगी। दूसरा यहीं पे अगर देखा जाए तो फिर आप कह सकते हो एबीपीएम या जिसको हम डाक सेवक कहते हैं, इसके संदर्भ में क्या होगा, तो इसका भी वेतनमान आपके 10,000 से लेकर के 24,470 रुपये यह यहाँ पे इसकी सैलरी आपकी निर्धारित होती है। मतलब ओवरऑल कहा जाए तो 15,000 से लेकर के 30,000 रुपये क्या होता है, इसमें वेतनमान आपको दिया जाता है। वो अलग बात है कि जब आप नई ज्वाइनिंग करते हैं तो थोड़ा कम होता है, 2-4 महीने बीतने के बाद क्या होता है, इसमें हाइक लग जाता है, ठीक है। आगे की जब बात की जाए तो यहाँ पे बात आती है तो कैसे फॉर्म वगैरह भरा जाएगा, क्या डेट वगैरह है, तो डेट के बारे में ध्यान रखिएगा।
जो आपके आवेदन शुरू हुआ है, मतलब आप कह सकते हो कल से शुरू हो गया पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस से, और इसके लिए जो अंतिम आवेदन करने की तिथि है वो है पाँच आठ दो हज़ार चौबीस। तो पाँच आठ दो हज़ार चौबीस तक इसमें आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा शुल्क वगैरह की जो बात की जाए वो भी आपका इसी पाँच आठ दो हज़ार चौबीस तक है। सुधार की जब बात की जाए तो छः से लेकर के आठ अगस्त के बीच में कोई गलती आपने की तो सुधार कर सकते हैं। और जैसा कि हमने बताया परिणाम क्या होगा, तो जैसा आप फॉर्म भरेंगे आ, महीने दो महीने के बाद क्या होगा, आपको एक मेरिट सूची, एक आपकी मेधा सूची निकाल दी जाएगी और उसी के माध्यम से क्या होगा, आपका चयन होगा। क्योंकि ना तो इसमें एडमिट कार्ड आना, ना तो इसमें कोई परीक्षा होनी, ना तो एग्जाम सेंटर होना, ठीक है, सीधे आपका चयन होना है। तो यह परिणाम आपके मेरिट सूची के आधार पर बता दी जाएगी। बेसिक अगर देखा जाए तो आवेदन शुल्क क्या है, देखिए सेंट्रल सरकार की नौकरी है तो इस नाते इसमें केवल जनरल कैटेगरी का सौ रुपया लगता है, बाकी किसी का नहीं लगता है। तो जनरल ओबीसी की जब बात की जाए तो उनके सौ रुपये लगते हैं, S C S T P H की जब बात की जाए तो कोई रुपया नहीं, और महिलाओं की जब बात की जाए तो महिलाओं को भी कोई रुपया इसमें नहीं देना होता है। बाकी अगर देखा जाए तो परीक्षा शुल्क आपके आ, INDIA POST के माध्यम से या प्रधान जीपीओ के माध्यम से या आजकल ऑनलाइन पेमेंट के जो माध्यम चल रहे हैं उससे भी आप पेमेंट कर सकते हैं। खास अगर देखा जाए तो फॉर्म वगैरह भरने के लिए क्या-क्या चीज़ें आपको रखनी पड़ेंगी, तो देखिए ये जो फॉर्म आपके भरे जा रहे हैं पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस से लेकर के पाँच आठ दो हज़ार चौबीस के बीच में आपका भरा जा रहा है। मिला जुला के इसमें आपको कुछ बेसिक चीज़ें अपनी रखनी होंगी, जो इसके दस्तावेज हैं, जैसे पात्रता जो आपकी योग्यता है, कोई आपकी आईडी प्रमाण पत्र, विवरण आपका पता से और आपका मूल विवरण। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें, जैसे मार्कशीट हो गई, आइडेंटिटी प्रूफ हो गया, कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट हो गया, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट हो गया, अगर आप ट्रांसजेंडर हैं तो उसके सर्टिफिकेट, डेट ऑफ बर्थ का आपका कोई प्रूफ होना चाहिए, मेडिकल प्रूफ होना चाहिए किस दशा में अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट से संबंधित हैं, और सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आप किसी आ, कह सकते हो कि एक्चुअली थोड़ा सा सीन इसमें ये भी होता है कि आप किस रीजन से अप्लाई कर रहे हैं। जैसे हम मान लेते हैं कि हम यूपी बिहार के हैं तो बेसिक यहाँ पे हिंदी भाषा बोली जाती है, लेकिन आप कहें कि हम तमिल में जाएंगे, तमिलनाडु क्षेत्र में, वहाँ पे हमें नौकरी करनी है, तो उत्तर प्रदेश का व्यक्ति तमिलनाडु में थोड़ा सा अपनी लोकल जो पैठ होगी वो नहीं बना पाएगा, क्योंकि वहाँ गांव में जो लोग होंगे ना वो अंग्रेजी नहीं जानते, ना तो हिंदी जानते हैं, वो तमिल भाषा बोलते हैं। तो इसी नाते ये पूरे भारत के अलग-अलग रीजन की जब बात की जाए जहाँ पे अलग-अलग भाषा बोली जाती है, तो ये बात रखी गई है कि आपको नेटिव लैंग्वेज आना चाहिए। ये थोड़ी महत्वपूर्ण बात होती है कि जिस रीजन से आप फॉर्म भर रहे हैं वहाँ पे आप भाषा को देख लीजिएगा, क्या वहाँ की आपकी लोकल लैंग्वेज आती है। जैसे बांग्लादेश में फॉर्म भरेंगे तो आपको बांग्ला भाषा आनी चाहिए लोकल लैंग्वेज की, ठीक है। असम में भर रहे हैं तो असमिया भाषा आनी चाहिए, क्योंकि भाई गांव देहात का सीन है, जो पोस्टमैन होगा वो गांव में ही जाएगा, तो उसे लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए, ये महत्वपूर्ण बात है, ठीक है। तो ये इतने आपके कागजात होने चाहिए। इसके बाद आपके स्कैन डॉक्यूमेंट होनी चाहिए जो इसमें आपको लगाना है। स्कैन मतलब क्या, फोटो और हस्ताक्षर। जहाँ पे फोटो और हस्ताक्षर की जब बात की जाए तो फोटो और हस्ताक्षर जो है, आ, फोटो की जब बात की जाए तो ये पचास के बी का होना चाहिए, और हस्ताक्षर की जब बात की जाए तो ये बीस के बी का आपका होना चाहिए जो आपको अपलोड करना है। और साथ ही साथ जो आपके टेंथ की आपकी एग्जामिनेशन हुई है उसकी जो मार्कशीट है उसको भी आपको क्या करना होगा, अपलोड करना होगा। तो इसका आपका आधार होना चाहिए।
इसके अलावा आपके पास तीन चीज़ें और होनी चाहिए वैलिड रूप में, खास करके मोबाइल नंबर जिस पे आपके ओटीपी वगैरह आएंगे, ईमेल आईडी जिससे भी आपको वेरीफाई किया जाएगा और मेल वगैरह आपको किया जाएगा, और आधार नंबर अगर आपका है, अगर आधार नहीं है तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, कोई ना कोई आपको प्रूफ देना ही पड़ेगा जो आपकी वैलिडिटी को सिद्ध करे। नहीं होता है तो फिर आपका हाई स्कूल का जो मार्कशीट होता है वो आपका डेट प्रूफ के रूप में लिया ही जाता है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं। बहरहाल ये आपके डॉक्यूमेंट होनी चाहिए। इन सब चीज़ों को रखने के बाद आप ऑनलाइन जो आपका वेबसाइट है INDIA POST GDS के साथ पेज में, तो वहाँ पे जाकर के पूरा फॉर्म भरेंगे। फॉर्म भरने के बाद सारे कॉलम को बारीकी से एक एक बिंदु को देखिएगा, क्योंकि एक बार अगर आप गलती कर देंगे तो नो डाउट सुधार है, लेकिन हम कहते हैं कि गलती करनी ही क्यों, पहले ही दृष्टिकोण से क्यों ना उसे सही तरीके से भर दिया जाए और सभी कॉलम को ध्यानपूर्वक पढ़ के और उसके बाद क्या करें, फाइनल सबमिट कर दें। फाइनल सबमिट करने के बाद अपने बैकअप के लिए एक प्रिंट आउट निकाल लें, नहीं तो उसका पीडीएफ रख लें, जो आपके भविष्य के लिए क्या कर सकता है, एक कनेक्शन का माध्यम बना रह सकता है। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं दी गई सूचना से आप संतुष्ट होंगे। बाकी अगर कोई कंफ्यूजन है, कहीं पर भी कोई संशय है, तो आप इसे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि क्या दिक्कत आ रही है आपको। बेसिक अगर देखा जाए तो यहाँ पे हम इतना जरूर सजेस्ट आपको करेंगे कि अगर आपके हाई स्कूल में साठ परसेंट से ऊपर अंक हैं, ठीक है, हालांकि साठ कम कहना होगा आज के बदलते प्रदेश में जहां आपने बच्चों के हाई स्कोर देखे हैं, तो उस दशा में अगर आप सत्तर परसेंट मार्क कहें तो सत्तर परसेंट से ऊपर अगर आपके मार्क हैं जनरल कैटेगरी में, तभी आप इस फॉर्म को भरिएगा। पहली बात आपको ये बता दें, क्यों क्योंकि इसका सीन ऐसा है ना, ये मेरिट बेस्ड नौकरी होती है। तो मेरिट बेस्ड नौकरी में सीन क्या हो जाता है कि मान लेते हैं हमारा चालीस परसेंट अगर अंक है हाई स्कूल परीक्षा में, आजकल आपने देखा है किस तरीके से ग्रेस मार्क मिल जाते हैं, प्रैक्टिकल के मार्क मिल जाते हैं, इवन अब तो यूपी बोर्ड में नंबर अच्छे मिलने लगे, लेकिन इससे पहले सीबीएसई बोर्ड, संस्कृत बोर्ड, इसमें छियानवे परसेंट, अट्ठानवे परसेंट, बानवे परसेंट बच्चों को क्या होता है, नंबर मिलता है। तो जब मेधा सूची बनाई जाती है ना, तो वो आपके टॉप लेवल से ही बनती है। तो अब हमारा चालीस परसेंट नंबर है, हम इस फॉर्म को भी भर दें, रोज़ तीसरे दिन मोबाइल खोल करके देख रहे हैं कि हमारा नंबर आया कि नहीं आया। उस दृष्टिकोण से हमें लगता है कि सत्तर परसेंट अगर आप नीचे हैं जनरल कैटेगरी में, तो आप इस फॉर्म से बचें। क्यों? क्योंकि इसमें मेरिट सूची जो बनती है वो हाई नंबर पे आपका बनाया जाता है। वो अलग बात है कि गलती से कहीं किसी का लग जाए तो वो अलग मसला है, लेकिन फिर भी हमें जो लगता है अभी तक के चयन प्रक्रिया में हमने जो महसूस किया है उसमें टॉप लेवल की मेरिट होती है, तो इसका मतलब सत्तर परसेंट से अगर आपके ऊपर नंबर है तभी आप इसमें ध्यान दीजिए, नहीं तो ना दीजिए। ठीक है, शुद्ध रूप से, क्योंकि ये मेरिट बेस्ड नौकरी है, इसमें कोई परीक्षा नहीं होनी है, कोई आपका बहुत ज़्यादा चार्ज वगैरह नहीं है, सीधा आपके गांव देहात की नौकरी होगी। बाकी पूरा जो डिटेल है, कहाँ कहाँ पे कौन कौन से पद निकले हैं, तो उसका भी पूरा विवरण इन्होंने अपने वेबसाइट पे दे रखा है। कोई संशय होता तो उसे आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, thank you, all the best.